देखो question number six, construct a right angle triangle P Q R in which angle Q is 90 degree and hypotenuse PR is 8 centimeter and QR is 4.5 centimeter. ठीक है, and draw bisector of angle PQR. PQR angle का बाइसेक्टर बनाना है और let it meets PR at point T. ठीक है, prove that T is equidistance from PQ and PR. देखो सबसे पहले तो हम ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे, उसके बाद देखते हैं कि हमने क्या करना है। ओके, तो देखो यहाँ पर आपके पास एंगल क्यू इज 90, तो आपके पास Q R four five, four point five centimetre दिए, तो हम बेस क्या लेंगे Q R, Q R is 4.5 centimetre. ठीक है, तो देखो यहाँ पर मैं क्यू आर ले रहा हूँ, Q R 4.5 centimetre. Okay, point Q और आर आ गए मेरे पास। ठीक है, this point is Q and this point is R and it is 4.5 centimetre. आपने Construction के स्टेप लिखने, ड्रॉ आर, यहाँ पर draw a line segment Q R is equal to 4.5 centimetre. ठीक है, नेक्स्ट है एंगल क्यू इज 90 डिग्री, तो क्यू पॉइंट पर 90 डिग्री आप कंस्ट्रक्ट कर लो। ठीक है, कंपास ओपन कर लो अपनी मर्जी से। ठीक है, और यहाँ पर 90 डिग्री का आपने एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। ओके, ठीक है, ठीक है, तो आपने सॉरी इसको ज्वाइन कर लेना है। ठीक है, ठीक है, अब आपके पास मे भी थोड़ी सी और भी लेंथ हो सकती है। नेक्स्ट आपके पास दिया है पी आर। ठीक है, this is R, then P point होगा आपके पास यहाँ का ही होगा, तो पी आर इज 8 सेंटीमीटर, तो आपको यहाँ पर 8 सेंटीमीटर मेजर करनी है आर्क। ठीक है, यहाँ पर ऐसे रखो और 8 सेंटीमीटर, ठीक है, 8 सेंटीमीटर ओपन कर ली, आर पॉइंट पर रखो, ठीक है, और एक आर्क लगा दो ऐसे। ठीक है, तो यानी कि ये लाइन आपको कहाँ तक लेके जानी थी, ठीक है, यहाँ तक लेके जानी थी। ठीक है, अब पी आर को ज्वाइन कर लो। ठीक है, दिस पॉइंट इज पी। ठीक है, तो ज्वाइन कर लिया, ठीक है। ये जो पॉइंट है आपके पास, ये पॉइंट क्या आपके पास है, पी पॉइंट, ओके। देखो नेक्स्ट आपके पास लिखा है इन्होंने, ठीक है, draw bisector of angle P Q R, angle Q का बाइसेक्टर बनाना है, ठीक है। तो देखो एंगल क्यू का बाइसेक्टर तो आपके पास आर्क ऑलरेडी लगी है, ठीक है। तो हाफ ज़्यादा कंपास आपने ओपन करनी है, ठीक है, हाफ ज़्यादा ओपन कर लो एंगल बाइसेक्टर के लिए, बना लिया, ठीक है, ये बन गया, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है and let it meet P R at point T, ये पी आर, पी आर को टी पॉइंट पर मिला रहा है, ठीक है। कहाँ मिल रहा है ये, हाँ, ये आपने ज्वाइन कर लिया और ये जो पॉइंट है आपके पास ये है टी पॉइंट, ओके। अब नेक्स्ट लिखा है इन्होंने, ठीक है, कि prove that T is equidistant from P Q and P R. आपको प्रूव करना जो टी जो है वो पी क्यू और पी, पी क्यू, ठीक है, और not P R, it is may be Q R, ठीक है, वन सेकेंड, ठीक है, ये पॉइंट जो है वो पी आर नहीं है, वो है क्यू आर, ठीक है। तो आपको क्या प्रूफ करना है कि ये जो टी पॉइंट है वो पी क्यू और पी, सॉरी क्यू आर से इक्वल डिस्टेंस पर है। तो हमें, ठीक है, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा टी पॉइंट से क्यू आर पर और पी क्यू पर, ठीक है। तो आप स्केल से नहीं करोगे आपने, ठीक है, कैसे ड्रॉ करना है ये हम ऑलरेडी भी कर चुके हैं Construction में, ठीक है। टी पॉइंट पर कंपास रखो, ओके, और इस लाइन से नीचे तक, थोड़ा सा नीचे तक इसको ओपन कर लो, ठीक है, और ऐसे आर्क काट लो, ठीक है। अब ये जो आपके पास कट रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये जो पूरी लेंथ है इससे थोड़ा सा कम, यानी कि ये जो आपके पास आर्क बन रही है, ठीक है, इससे थोड़ा सा आपने ज़्यादा ओपन करना है, हाफ से ज़्यादा, ठीक है। और एक आर्क ऐसे लगा लो, ठीक है, और फिर यहाँ रखो, ठीक है, जहाँ पर ये सेकंड पॉइंट पर कट कर रही थी, ठीक है, और यहाँ पर लगा लो, ठीक है, ज्वाइन कर लो आप इसको, ठीक है, ओके। तो ये जो आपके पास, सॉरी थोड़ा सा गलत हो गया, कोई बात नहीं, ठीक है, ये आपके पास क्या बन गया, maybe let this point is T S, T S perpendicular बन गया। वैसे ही आपने टी पॉइंट से पी क्यू पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, तो यहाँ पर कंपास रखो, ठीक है, इस लाइन से थोड़ी सी ज़्यादा ओपन करो, ओके, इस लाइन से ज़्यादा थोड़ी सी ज़्यादा ओपन कर दी और एक आर्क लगा दी, ओके। अब आपने यहाँ पर कंपास रखनी है, ठीक है, और हाफ से ज़्यादा ओपन करके यहाँ आर्क लगा लेनी है। ओके, अब ये दूसरा पॉइंट है, यहाँ पर रखकर आर्क लगा लो, लगी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको ज्वाइन कर लेना है। ओके, ठीक है। अब देखो इस पॉइंट को नाम दे दो, may be A point. Okay, let this point is A, ठीक है। अब देखो आपने क्या करना है, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा इन्होंने, पूछा है प्रूव that, कि प्रूफ करो जो टी है, जो टी पॉइंट है वो इक्विडिस्टेंस है किससे, पी क्यू से, पी क्यू से, यानी कि टू प्रूव, टू प्रूव क्या करना आपने, जो टी ए है वो किसके इक्वल होगा, and Q R, Q R T S, ठीक है। ये इन्होंने बोला था एक राइट एंगल ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करो, ठीक है, जिसमें आपको प्रूफ करना था कि जो एंगल बाइसेक्टर है क्यू का, ठीक है, वो पी आर को टी पॉइंट पर मिल रहा है, यहाँ पर पी आर लाइन पर, ठीक है। तो यहाँ से जो टी पॉइंट से डिस्टेंस होगा क्यू आर लाइन का, यानी कि टी एस, और जो टी पॉइंट से डिस्टेंस होगा पी क्यू लाइन का, यानी कि ये जो आपके पास टी ए, ये इक्वल होंगे, ये प्रूफ करना आपने। देखो तो प्रूफ में हम क्या करेंगे, सबसे पहले Construction, इसके स्टेप्स भी लिखो, ठीक है। हम ट्रायंगल ले रहे हैं, एक ये वाला ट्रायंगल और एक कॉन्ग्रुएंट करते हैं, कौन से triangle, in triangle Q T A and triangle Q T S, ठीक है, नंबर वन, ठीक है। देखो A Q T angle, A Q T angle और S Q T, S Q T equal है, कहाँ से गिवन है, ठीक है, लिखा था ना गिवन में, draw the bisector of angle P Q R, ठीक है। ना नंबर टू, क्यू, ये जो आपके पास क्यू टी और क्यू टी के आपस में इक्वल, कॉमन साइड, ठीक है, कॉमन है ना। नंबर थ्री, ठीक है, आपके पास ये एंगल 90 है क्योंकि परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, let this angle is 1 and this angle is 2, तो angle 1 is equal to angle 2, क्यों, 90 डिग्री ईच। तो यहाँ से जो ट्रायंगल है Q T A is congruent to triangle Q T S लिख सकते हैं, ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल्स क्या होगी, कॉन्ग्रुएंट। अगर ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है इसका मतलब कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स क्या होंगे, इसके इक्वल। तो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स क्या होंगे यहाँ पर, ठीक है, T A and T S. तो therefore that implies T A is equal to क्या आएगा, T S, C P C T. और यही आपने यहाँ पर प्रूफ करना था, ठीक है। ये ब्रैकेट लगाइए, ओके।
तो ये था, ध्यान रखो, ठीक है, कि जब भी आपको बोलते हैं कि परपेंडिकुलर, तो यहाँ पर परपेंडिकुलर आपको ड्रॉ करना पड़ेगा, तो by the use of compass, ठीक है, कंपास का यूज़ करके और स्केल का यूज़ करके आपने यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, ठीक है। आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। In parallelogram A B C D, in parallelogram A B C D, ठीक है, side A B is greater than B C, जो साइड ए बी है वो बी सी से बड़ी है, and P is a point in the side A C. देखो सबसे पहले तो हम यहाँ पर पैरेललोग्राम कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर साइड्स मेंशन नहीं की हैं, तो हम अपनी मर्जी से साइड ले सकते हैं, ठीक है। मान लो मैं ए बी जो है सिक्स सेंटीमीटर लेता हूँ, ठीक है, ए बी सिक्स ले रहा हूँ, बी सी जो है, ए बी जो है वो बी सी से बड़ी है, तो अगर ए बी सिक्स ले रहे हो तो बी सी उससे छोटी लेनी पड़ेगी, तो बी सी आपकी मर्जी है, जो आपने फोर फाइव जो भी लेना है, ठीक है, मैं फोर ले रहा हूँ, ठीक है, वो आप अपनी मर्जी से ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। आ जाओ, तो देखो यहाँ पर मैं पैरेललोग्राम कंस्ट्रक्ट करने के लिए, ठीक है, ए बी, ठीक है, अम, चलो ए बी मैंने ले ली सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है, और बी सी आपने कितनी लेनी है, ठीक है, और अपनी मर्जी से कोई एंगल यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर लो, ठीक है, आपने अपनी मर्जी से यहाँ पर कोई एंगल कंस्ट्रक्ट कर लेना है, ठीक है। मान लो यहाँ पर मैं कर रहा हूँ सिक्सटी डिग्री एंगल, ठीक है, तो ये आर्क लगा दो ऐसे, ठीक है, और maybe sixty and this is one twenty, okay, और ठीक है, देखो ये आ गया आपके पास, this is A A and B, A B मैंने सिक्स ले लिया अपनी मर्जी से, बी सी ले रहा हूँ मैं फोर, ठीक है, आपकी मर्जी, आपने जो मर्जी लो, ठीक है, बी सी मैंने फोर सेंटीमीटर ले ली, ठीक है, ओके, तो इसको ज्वाइन कर दो, ठीक है, आपने अपनी मर्जी से पहले पैरेललोग्राम बना लेनी है, ठीक है, ओके, वैसे ही यहाँ से फोर सेंटीमीटर आर्क लगेगी, ठीक है, तो यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है, इसके पैरेलल लाइन लगा लो, ठीक है, ड्रॉ आप पैरेलल लाइन, ठीक है, एंड ये आपके पास के पैरेलल लाइन बन गई, ठीक है, अब इसको ज्वाइन कर दो, ठीक है, तो सबसे पहले तो आपने क्या करना है, Construction करनी है पैरेललोग्राम की अपनी मर्जी से। Length A B, this point is C and this point is D. Okay, हो गया, पैरेललोग्राम Construction होगी, ठीक है। अब देख लो ए बी जो बी सी से बड़ी है, आप अपनी मर्जी से यहाँ पर एंगल ले सकते हो, कोई भी एंगल, ठीक है। P is a point in A C, P जो है वो ए सी पर है, ठीक है, तो ए सी को ज्वाइन कर लो, ठीक है, तो ए सी लाइन को ज्वाइन तो करना पड़ेगा, ठीक है। मैंने ए सी लाइन को ज्वाइन कर लिया। अब पी पॉइंट जो है ए सी लाइन पर है, ठीक है, पर पता नहीं कहाँ है। Such that P B bisect angle B, ठीक है, बोल रहे हैं पी पॉइंट कहीं यहाँ पर है, मान लो यहाँ पर है, तो ये पी बी जो है बी को, एंगल बी को, एंगल बी को बाइसेक्ट कर रहा है, ये लिखा है एंगल बी, ठीक है, तो दिखाई नहीं दे रहा होगा आपको, ये लिखा आपके पास एंगल बी। देखो ये जो पी पॉइंट आपके पास ए सी, अ, डायगोनल पर दिया है, ठीक है, और बोला है जो पी पॉइंट मान लो यहाँ होगा तो ये पी पॉइंट आ गया, तो पी बी जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है, यानी कि आपको बी एंगल का बाइसेक्टर ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपके पास आर्क ऑलरेडी लगी है, तो हाफ ज़्यादा कंपास ओपन कर लो, ठीक है, आर्क लगा लो, अब यहाँ रखो और ठीक है, हम पहले भी कर चुके हैं हम एंगल बाइसेक्टर कैसे बनाते हैं, ठीक है। मैंने बी का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर रखो और इसको ज्वाइन कर लो, ठीक है, ओके। अब ये ए सी को काट रहा है किस पॉइंट पर, पी पॉइंट पर, ओके, ठीक है। अब बोलते हैं prove that P is equidistant from A B and B C. P जो है, ठीक है, जो पी पॉइंट है वो A B, A B line से और बी सी लाइन से इक्वल डिस्टेंस पर होगा। P point A B line से, P point A B line से, ठीक है, और बी सी लाइन से इक्वल डिस्टेंस पर होगा। तो यानी कि हमें पी पॉइंट से पहले ए बी पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा और बी सी पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको मैंने पहले बताया पी पॉइंट पर यहाँ पर कंपास रखो, ये जो लाइन है, ठीक है, तो इस, इस लाइन से नीचे तक आर्क ले लो और ये ऐसे ड्रॉ कर लो, ठीक है। ये आ गया, ये पॉइंट आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर रखो, ये लगा लो लाइन, और यहाँ पर रखो जहाँ लाइन को कट गई थी ये दूसरी लाइन, ठीक है। तो मेरे पास ये जो बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा परपेंडिकुलर, ठीक है। वैसे ही आपने यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है पी से ए बी लाइन पर, ठीक है। तो पी से ए बी लाइन पर ड्रॉ करने के लिए पी पॉइंट पर कंपास रखो, ठीक है, लाइन से थोड़ी सी ज़्यादा खोल दो, ओपन कर लो, ठीक है।
तो ये आर्क बन रही है, ठीक है, मे भी तो साथ में ही आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ी सी आप इसको बड़ी भी कर सकते हो, ठीक है, मैं थोड़ी सी इसको बड़ी कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये यहाँ कट करेगी, ठीक है, एंड ये यहाँ कट करेगी, ठीक है। तो यहाँ से आप ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो, ठीक है, ओके, परपेंडिकुलर ड्रॉ हो गया, ठीक है। अब देखो इस पॉइंट को नाम दे रहा हूँ, let this point is Q, and ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को नाम दिया मैंने आर, ठीक है। तो आपको पी क्यू और पी आर इक्वल करने हैं, ठीक है। तो टू प्रूव में क्या है आपके पास, ठीक है, देखो इसको थोड़ा सा इस तरफ करूँ, to prove, to prove what, ठीक है, कि P Q is equal to P R, जो पी पॉइंट है ए बी और बी सी से इक्वल डिस्टेंस पर है, तो ये तो आपने कौन सा ट्रायंगल लेनी प्रूफ के लिए, in triangle P Q B and triangle P R B, इनको कॉन्ग्रुएंट कर दो, ठीक है, ओके। तो देखो ये एंगल वन और ये एंगल टू इक्वल होंगे, 90 डिग्री है, angle one is equal to angle two, 90 degree each. Now number two, P B is common, P B is equal to P B, same question जैसे पीछे था, ठीक है, ये हमारे पास कॉमन आ गई साइड, ठीक है। एंड, uh, नंबर थ्री, ठीक है, नंबर थ्री हमारे पास है, ये तो, ये जो था वो एंगल बाइसेक्टर था, हमने ड्रॉ किया तभी पी पॉइंट मिला था, यानी कि जो एंगल है Q B P is equal to, uh, R B P के है, क्यों है गिवन, क्यों गिवन, ठीक है, क्यों है गिवन, देखो क्वेश्चन में था आपके पास such that P B bisect angle B, यानी कि वो एंगल बी को बाइसेक्ट कर रहा था, तो यानी कि क्यू बी पी ये एंगल ये जो है, ठीक है, और आर बी क्यू ये जो एंगल है, ये आपस में क्या होंगे इक्वल, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ट्रायंगल जो है वो कॉन्ग्रुएंट होगी, triangle Q B P is congruent to triangle R B P, किस प्रॉपर्टी से, angle angle side, angle angle side से कॉन्ग्रुएंट होगी। तो देयरफॉर आपके पास क्या जाएगा, P, uh, Q is equal to P R, C P C T, यही आपने प्रूफ करना था, ठीक है। देखो पिछले पार्ट में भी हमने यहाँ लिखा नहीं किससे प्रूफ हुए, ये आपके पास प्रूफ हुआ था एंगल एंगल साइड प्रॉपर्टी से ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हुई थी, ठीक है, लगा पता, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है, ठीक है, कि आप एंगल बाइसेक्टर बना रहे हो, क्या बना रहे हो, ओके। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन।